दोस्तों, मैं हर्षिता और आप देख रहे हैं Twins My World. आज हम लोग बात करेंगे कि ये लो लाइंग placenta होता क्या है और बहुत ही सिंपल लैंग्वेज में समझाने की कोशिश करूँगी, क्योंकि देखिए मैं मैंने कोई स्क्रिप्ट नहीं लिखी होती है कि इस मिनट पे मुझे क्या बोलना है, इस मिनट पे क्या बोलना है। बस मेरे खुद के जो पर्सनल एक्सपीरियंस हैं वो मैं चाहती हूँ कि आपके साथ शेयर करूँ, ताकि जो आपकी नॉलेज बढ़े, आप वो वो गलतियाँ अपने pregnancy में या अपने पेरेंटिंग में आप वो गलतियाँ नहीं करिए। तो सो वीडियो को स्किप मत करिए, स्टार्टिंग से लेकर लास्ट तक ज़रूर देखिए और चीज़ों को समझने की कोशिश करिए। तो सबसे पहले ये लो लाइंग placenta आखिर होता क्या है? तो जब भी अगर आपका इस तरह का रिपोर्ट आता है तो डॉक्टर आपको अंडरलाइन करती हैं, इस चीज़ को एम्फेसिस करती हैं कि आपका लो लाइंग placenta है। लेकिन आपका लो लाइंग placenta को आपको कब घबराने की ज़रूरत पड़ती है? देखिए 80 से 90 परसेंट केसेस में ऐसा माना जाता है कि 20 हफ्ते की जो एनोमली टेस्ट होती है, जो कि अल्ट्रासाउंड होती है, जो कि 20 वीक्स पे होती है, अगर उसके पहले तक अगर आपका लो लाइंग भी है तो इतना ज़्यादा घबराने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि ऐसा होता है कि 20 हफ्ते होते होते तक placenta है वो शिफ्ट होके थोड़ा सा ऊपर चले जाता है। लेकिन कभी-कभी ऐसा भी होता है, कुछ 8-10 परसेंट ऐसे भी चीज़ें हो जाती हैं कि placenta थोड़ा सा नीचे ही रह जाता है, वो खिसकता नहीं है, जिससे कि आपको नॉर्मल डिलीवरी वगैरह में काफ़ी दिक्कत हो सकती है। तो देखिए जो लो लाइंग placenta है उसके बहुत सारे पार्ट्स हैं, तीन चार भागों में उसको डिवाइड किया जाता है। पहला होता है कि आपको मार्जिनल जो placenta है वो थोड़ा सा अगर टच हो रहा है आपके cervix पे। देखिए एक्चुअली होता क्या है, मैं आपको पूरा अच्छे से बता दूं कि एक बच्चेदानी होती है यानी uterus, एक बैलून आकार का आप समझ लीजिए, और बैलून का जो नीचे वाला हिस्सा होता है वहाँ होता है आपका cervix. जैसे आपका वजाइना के थोड़ा सा ऊपरी जो पार्ट होता है वो होता है cervix. तो अगर आपकी नॉर्मल डिलीवरी के भी चांसेस अगर बनते हैं तो अगर मान लीजिए कि आपका placenta अगर वहाँ तक अगर है तो नॉर्मल डिलीवरी में प्रॉब्लम होती है, क्योंकि जैसे ही बच्चा हेड डाउन करता है या फिर आपके cervix के ऊपर जैसे ही प्रेशर पड़ता है तो उस समय baby आउट होने की पोजीशन में रहता है। लेकिन अगर किसी तरह का हिंड्रेंस हो, लाइक placenta अगर वहाँ उसकी पोजीशन हो, तो नॉर्मल डिलीवरी होने में काफ़ी दिक्कतें आती हैं। लेकिन आपको कब नहीं घबराना है इसके लिए भी मैं आपको बता दूं, 80 से 90 परसेंट केसेस में तो ये ऊपर चला जाता है, लेकिन मान लीजिए कि कुछ मार्जिनल अगर रहता है, लो लाइंग है, यानी कि cervix से थोड़ा मोड़ा आपका टच हो रहा है, वो अगर पार्ट जो placenta का है वो अगर cervix से थोड़ा सा टच हो रहा है तो उसे मार्जिनल कहेंगे, थोड़ा और ज़्यादा हो रहा है तो पार्शियल कहेंगे, और अगर कंप्लीट है तो उसे placenta previa भी कह सकते हैं। कंप्लीट आपका जो placenta है वो cervix के ऊपर आ जाता है तो वो एक एक्स्ट्रा जो सिचुएशन है वो एक अलग ही सिचुएशन हो जाती है। और ये सिचुएशन अराइज होती है हमारे जो इतने हेक्टिक लाइफ शेड्यूल है, लाइफ स्टाइल की वजह से, या ओवर एज में शादी होना, ये सारा फैक्टर्स आपके ऊपर डिपेंड करता है। ये चीज़ें जो placenta previa जैसी चीज़ें हैं वो सब इसी का ही एक फैक्टर है।
तो अराउंड 200 महिलाओं में से एक केस ऐसा ज़रूर आता है कि जिसमें placenta previa जैसे केसेस आ जाते हैं। लेकिन इसका कारण बहुत सारा भी माना जा सकता है। जैसे कि मान लीजिएगा आपका पहला c-section हुआ है, आपकी ये सेकंड डिलीवरी है, तो ज़्यादा चांसेस ये बनते हैं कि जो भी आपका फर्टिलाइज्ड एग है, जब एग फर्टिलाइज हो जाता है स्पर्म के साथ, उसके बाद वो इम्प्लांट होने के लिए यानी चिपकने के लिए जो uterus की वॉल होती है उसमें चिपकता है और नौ महीने की पूरी जर्नी बच्चे की कंप्लीट होती है। वहीं पर placenta का भी प्लेसमेंट होता है, वहीं baby भी पनपता है। तो आपका ये डिपेंड करता है कि इसके पहले आपकी कोई सर्जरी तो नहीं हुई है, चाहे वो c-section हो या फिब्रॉइड्स की सर्जरी या एनी काइंड ऑफ सर्जरी अगर हुई है जो uterus पे अगर कट है, तो ज़्यादा चांसेस होते हैं कि लो लाइंग हो जाता है उस वक्त। लेकिन आपको कब घबराना है और कब नहीं घबराना है उसके लिए मैं बता दूँ। देखिए, मोस्ट केसेस में अगर कोई कहेगा कि इसकी एक प्रॉपर मेडिसिन होती है तो ऐसा नहीं है, इसकी कोई प्रॉपर मेडिसिन नहीं है, बस आपको सिर्फ रेस्ट करना होता है। ये आपकी हाई रिस्क pregnancy के अंदर आता है। अगर आपका low lying placenta है या placenta previa है तो आपका थोड़ा रिस्क बढ़ जाता है, तो इसलिए आपको एक्स्ट्रा केयर करने की ज़रूरत है कि आपको थ्रू आउट जो आपका pregnancy है आपको एक्स्ट्रा केयर करने की ज़रूरत है, क्योंकि हो सकता है कि आपके cervix के ऊपर अगर दबाव पड़ता है placenta का तो आपको कुछ ब्लीडिंग होने के चांसेस भी बढ़ते हैं। और ऐसे में महिलाओं का अगर मान लीजिए कि उनको ब्लीडिंग हो रही है, कम हो रही है, ज़्यादा हो रही है, ये भी डिपेंड करता है कि उनको किस तरह की ब्लीडिंग हो रही है, मतलब उनका फ्लो कितना है। अगर थोड़ी मोड़ी ब्लीडिंग हो रही है तो डॉक्टर्स उन्हें कुछ इंजेक्शन्स भी दे के थोड़ा सा uterus में सपोर्ट बढ़ाते हैं ताकि नीचे से बच्चे को सपोर्ट मिलती रहे। लाइक प्रोजेस्टेरॉन जैसी भी इंजेक्शन्स लगती हैं। लेकिन अगर मान लीजिए कि हैवी ब्लीडिंग हो गई, उस वक्त क्या होगा, या तो आपका pregnancy है उसको टर्मिनेट किया जा सकता है। ये देखिए, ये अथवा गति वाली बात है, इसको हम लोग निगेटिव बात को लेकर नहीं चलते हैं। लेकिन अगर मान लीजिए कि आपका अगर थोड़ा सा डेज कंप्लीट भी हो रहा है या फिर अगर आपने थर्टी वीक्स तक भी एटलीस्ट अगर आप कंप्लीट कर लेते हैं तो आपकी प्री मैच्योर डिलीवरी भी की जा सकती है। और इस केस में होता क्या है, जो सबसे बड़ा नुकसान जो देखा गया है placenta previa जैसे प्रेगनेंसीज में कि जो प्रॉपर जो ब्लड फ्लो मिलना चाहिए, एक बच्चे को न्यूट्रिएंट्स मिलना चाहिए, वो कंप्लीट नहीं मिल पाता है। और ऐसा होता है कि जैसे मान लीजिए कि अगर हेवी ब्लीडिंग हो जाएगी तो फिर वो फीमेल बॉडी भी तो इतना ज़्यादा उनकी जो लॉस होती है, पूरा ब्लड का अगर लॉस होगा तो ऑब्वियस सी बात है कि उनको इतनी न्यूट्रिएंट्स कहाँ से मिलेगी ना। उनके शरीर में, यानी कि जो लेडी है उनके शरीर में भी वो ताकत नहीं बचेगी और बच्चा भी हो सकता है तो लो बर्थ वेट का हो। ऐसे केस में आपको करना क्या चाहिए कि जो भी गर्भवती महिलाएं हैं वो ज़्यादा से ज़्यादा आयरन रिच फूड खाएं, आयरन के सप्लीमेंट्स भी ले सकते हैं, जिससे कि उनको किसी भी तरह का एनीमा एनीमिया जैसी चीज़ें नहीं हो। क्योंकि देखिए आपका होता क्या है कि बच्चे को प्रॉपर ऑक्सीजन की सप्लाई, फूड की सप्लाई मिलती रहने के लिए आपको एक आपके अंदर एक प्रॉपर ब्लड फ्लो, आपका ब्लड हीमोग्लोबिन लेवल काफ़ी अच्छा होना चाहिए। तो ये सारे जो केसेस हैं जो कि डिसएडवांटेजेस देखे जाते हैं placenta previa में, लेकिन आपको घबराने की ज़रूरत नहीं है। अगर डॉक्टर्स ऐसा डिसीज़न लेते भी हैं कि आपको प्री मैच्योर डिलीवरी आपकी करनी ही पड़ गई, जो आठ दस परसेंट की लोगों की मैं बात कर रही हूँ, तो डॉक्टर्स पहले ही से तैयार रहते हैं। आफ्टर थर्टी वीक्स या ट्वेंटी एट वीक्स के बाद आपको कुछ एस्टेरॉइड्स के भी इंजेक्शन्स दिए जाते हैं, जिससे कि बच्चे का अगर जन्म पहले भी हो जाता है, अगर उसकी डिलीवरी प्री मैच्योर होती है तो उस केस में भी बच्चा सर्वाइव कर सके, उसके लंग्स को इतना मजबूत करने के लिए, जैसे कुछ एस्टेरॉइड्स के शॉट्स मैंने बोले, वो इस तरह की चीज़ें दी जाती हैं ताकि अगर बच्चा पहले भी आ जाए तो खुद ब खुद वो इतना लंग्स उसका स्ट्रांग हो कि वो खुद से सांस लेने की कैपेसिटी उसके अंदर हो। तो ये रही कंप्लीट आपकी placenta previa जैसी चीज़। और इसके ऊपर आपको क्या चीज़ प्रिकॉशंस रखनी है, वो पहली प्रिकॉशन ये है कि आपको देखिए कहीं भी, भी झटके जैसी चीज़ नहीं करनी है, ना ही आपको उठने में बैठने में हेवी लिफ्टिंग तो आप सोच भी नहीं सकते हैं, हेवी लिफ्टिंग आपको नहीं करनी है। बार बार स्टेयर्स पे चढ़ना उतरना भी थोड़ा अवॉइड करना चाहिए। और देखिए घर में हमेशा किसी ना किसी पर्सन के साथ आप ज़रूर रहिए, क्योंकि ऐसा होता है कि अगर मान लीजिए कि हेवी ब्लीडिंग हो गई, उस वक्त पैनिक आप नहीं करो। और अपने देखिए सबसे पहली बात होती है कि किसी भी सिचुएशन में आपको घबराना नहीं होता है। इतना फेथ तो अपने भगवान के ऊपर आप रख सकते हैं कि अगर किसी भी लेडी के साथ ऐसा होता है तो आप बस प्रिकॉशंस के साथ चलिए, फेथ रखिए कि आपका और आपके बच्चे का किसी तरह का लॉस नहीं होगा और डॉक्टर सब कुछ ठीक कर देते हैं। तो इसी कामना के साथ मुझे लगता है कि आपको placenta previa और लो लाइंग placenta के बारे में सब कुछ क्लियर हो गया होगा। अगर किसी भी तरह की अन्य आपको डाउट लगे या फिर आपको मेरी कुछ बात समझ नहीं आई है तो एक बार आप मुझे कमेंट ज़रूर करिए। मैं चाहूँगी कि आपके सारे कमेंट्स का आंसर ज़रूर दूँ, आपकी जो भी क्वेरीज हैं मैं ज़रूर सॉल्व करने की कोशिश करूँगी। तो होप आपको मेरा ये वीडियो अच्छा लगा। अगर अच्छा लगा है तो एक बार आपको पता है आगे क्या करना है, तो इसलिए ज़रूर मुझे सपोर्ट करिए। तो thank you so much for watching Twins My World.